जय हिंद। दोस्तों, आज हम बात करेंगे प्रथम पत्र की। अगर आप यूजीसी नेट के प्रथम पत्र दे रहे हो या फिर अदर प्रथम पत्र जैसे डीएसएसबी, केवीएस, नवोदय और हाल में ईएमआरएस एकलव्य पब्लिक रेसिडेंशियल स्कूल का फॉर्म आया है, उनके प्रथम पत्र की बात करो करूँ तो हर प्रथम पत्र में कंप्यूटर पूछा जाता है, कंप्यूटर की बेसिक जानकारी पूछी जाती है। आज उसी की चर्चा करेंगे। पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा और अगर पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना। आखिर क्या है कंप्यूटर? हमारे यहाँ इंग्लिश और हिंदी मीडियम दोनों की क्लास होती है, तो दोनों मीडियम के जो छात्र हो वो 8 से 10 फ्री क्लास ले सकते हो। अगले 2 से 3 दिन में हमारा प्रथम पत्र शुरू होने जा रहा है। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे आखिर कंप्यूटर है क्या। जैसे कि स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, आखिर कंप्यूटर है क्या, उसी की चर्चा हम लोग करेंगे। तो जैसे कि स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, सबसे पहले कंप्यूटर। कंप्यूटर का मतलब क्या होता है दोस्तों, वो भी हमें जानना चाहिए। ये बेसिक चीजें हैं। अगर हमसे कोई पूछ दे कि कंप्यूटर का मतलब क्या है तो हमें पता होनी चाहिए। जैसे सी मतलब होता है कॉमन, ओ मतलब होता है ऑपरेटिंग, एम मतलब होता है मशीन, पी मतलब होता है पर्पसली, यू मतलब होता है यूज्ड, एंड कंप्यूट, टी मतलब होता है टेक्नोलॉजिकल, टी का पूरा यहाँ है, ई मतलब होता है एजुकेशन, आर मतलब होता है रिसर्च। तो हमें कंप्यूटर का फुल फॉर्म पता होनी चाहिए। जो मेन चीज है उस पे अभी हम लोग चर्चा करेंगे कि आखिर जो हम लोग कहते हैं कि आखिर कंप्यूटर है क्या, व्हाट इज कंप्यूटर, इसकी चर्चा करेंगे। आज के वीडियो से एक क्वेश्चन जो कंप्यूटर से पूछा जाता है आपसे जरूर बनेगा, वो हमारे तरफ से आपको गारंटी है। दोस्तों, जब हम कहते हैं क्या है computer, it is an automatic machine. Computer क्या है? एक स्वचालित मशीन है, ऑटोमेटिक मशीन है, मतलब स्वचालित मशीन है। Which work at high speed, वह तीव्र गति से काम करता है, एंड मेक्स नो मिस्टेक, यानी कि कोई भी गलती नहीं करता है। यानी कि कंप्यूटर एक स्वचालित मशीन है जो तीव्र गति से काम करता है और कोई गलती नहीं करता है। इट्स कैपेसिटी लिमिटेड, कंप्यूटर की जो कैपेसिटी होता है ना वो सीमित होता है।
It is derived from the English word compute. एक बार क्वेश्चन पूछा है कि कंप्यूटर किससे बना है, तो कंप्यूट शब्द से बना है। ये याद रखना, कंप्यूटर किससे बना है? कंप्यूट शब्द से बना है, जिसका अर्थ होता है संगणक। हिंदी में कहे तो संगणक। एक बार पूछा भी है कि हिंदी में कंप्यूटर को क्या कहते हैं भैया, तो हिंदी में कंप्यूटर को जो है हम लोग संगणक कहते हैं। क्या कहते हैं? संगणक। ये हमें ध्यान में रखना है, तभी सवाल हमारा बनेगा। दूसरी बात है कि it is used to process and collect a lot of information. Computer जो है lot of impression, lot of data को, लॉट ऑफ इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करता है, एक जगह जो है एकत्रित करता है और उसे जो है सामने ला करके हमारे सामने देता है। इसीलिए अब करेक्ट, अब सबसे बड़ा सवाल आता है आखिर कंप्यूटर का वर्क क्या है? तो दोस्तों कलेक्शन ऑफ डाटा, कंप्यूटर का काम है डाटा को कलेक्ट करना, डाटा को स्टोरेज करना। Collection of data, storage of data या डाटा को प्रोसेस करना, डाटा को आउटपुट करना, ये सब काम कंप्यूटर है। Collection of data, storage of data, analysis of data या output of data, input of data, ये सब कंप्यूटर, यानी कंप्यूटर का हिंदी में मैं बात करूँ, डाटा को एकत्रित करना, सूचनाओं को एकत्रित करना, सूचनाओं को एकत्र करना, सूचनाओं को एक जगह से दूसरी जगह भेजना और सूचनाओं को लेना, सूचनाओं को देना, ये सब जो है कंप्यूटर के काम है। अब दो, दोस्तों अगर हम computer system की बात करें तो यहाँ से एक सवाल पूछता है, आगे आप लोग ध्यान में रखिएगा। तो computer system के पार्ट होते हैं इनपुट। आखिर इनपुट क्या होता है? इनपुट एक डिवाइस होता है दोस्तों, जिसके द्वारा कंप्यूटर में हम डाटा को इन करते हैं, उसे ही हम इनपुट डिवाइस कहते हैं। जैसे कीबोर्ड, माउस, ट्रैकबॉल, जॉयस्टिक, जिसके द्वारा हम कंप्यूटर में डाटा को, इतना याद रखिएगा, इन करते हैं, उसे ही इनपुट डिवाइस कहते हैं। इसका डिस्क्रिप्शन आगे पढ़ेंगे। दूसरा है सीपीयू। सीपीयू को दोस्तों जिसे सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट कहते हैं, इसे कंप्यूटर का दिमाग भी कहा जाता है और यह जो है सिलिकॉन के एक चिप का बना होता है।
और इसी कंप्यूटर में सीपीयू में जो है, सीपीयू के तीन पार्ट होते हैं, एएलयू, सीयू जिसे कंट्रोल यूनिट कहते हैं, तीसरा होता है मेमोरी यूनिट। मेमोरी यूनिट मतलब ALU, CU, control unit और मेमोरी यूनिट। आउटपुट क्या होता है कि जिसके द्वारा डाटा को हम बाहर भेजते हैं, आउट करते हैं, उसे आउटपुट यूनिट कहते हैं। जैसे स्पीकर, स्पीकर नाम सुने होंगे, जब हम बोलते हैं तो डाटा कहाँ जाता है, बाहर जाता है। तो जिस डिवाइस के द्वारा डाटा बाहर जाता है उसे ही हम आउटपुट डिवाइस कहते हैं। इसी तरह कुछ डिवाइस ऐसे होते हैं जो इनपुट आउटपुट दोनों होते हैं। तो यहाँ से सवाल किस तरह पूछा जाता है उनको ध्यान रखना। आपसे कभी पूछ लेगा निम्नलिखित में से कौन आउटपुट डिवाइस है या नहीं है, कौन इनपुट डिवाइस है या नहीं है। तो इनको सुंदर कोडिंग के थ्रू आपको याद कराएँगे। बस एक से दो मिनट आपको इंतजार करना है। तो दोस्तों <clears throat> आगे चलते हैं, कैसे हम इनको याद कर लेंगे। तो सबसे पहले हमारे सामने जो है इनपुट डिवाइस है। देखिए इनपुट डिवाइस में क्या होता है, कीबोर्ड होता है, याद रखिएगा। इनपुट डिवाइस में कीबोर्ड होता है, माउस होता है, ट्रैक बॉल होता है, जॉयस्टिक होता है, स्कैनर होता है, माइक्रोफोन होता है। जब क्लास ज्वाइन करेंगे तो इन सब का डिस्क्रिप्शन भी आपको बताया जाएगा। Microphone, webcam, barcode reader, OCR, OCR optical character reader, MICR magnetic ink character reader, OMR Kimball tag reader और speech recognition system, light pen, touch screen, ये सब जो है जो स्क्रीन पर आप देख रहे हैं ये सब इनपुट डिवाइस है। लेकिन इनको याद रखना बड़ा सरदर्द का काम होता है। आपको एक टेक्निक सिखाऊँगा जो आपको सब कुछ टिप्स पर याद रहेंगे, वो अगले स्टेप में। तो जैसे दोस्तों आप देख रहे हैं कि सीपीयू के कितने पार्ट हैं, इनको देख लीजिए। हमने बताया सीपीयू का कभी-कभी मतलब भी पूछ लेता है। सीपीयू का मतलब होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। यह एक सिलिकॉन का चिप होता है, याद रखना, जिसे ब्रेन कहते हैं, और सिलिकॉन का चिप होता है और सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। यही जो इनपुट से डाटा लेकर के फिर उस डाटा को चेक करता है, फिर वो आउटपुट को डाटा दे देता है। अब सीपीयू के जो पार्ट है, हमने पीछे चर्चा किया एएलयू, कभी-कभी पूछ भी लेता है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। इसमें plus, minus, multiple, divided, bracket, ये सब अंक गणितीय गणना के लिए इसका यूज़ होता है। अंक गणितीय गणना के लिए सीपीयू का यूज़ होता है। इसी तरह होता है कंट्रोल यूनिट, मतलब जिसके द्वारा संपूर्ण computer system को हम कंट्रोल करते हैं उसे ही कंट्रोल यूनिट कहते हैं। सीपीयू का जो लास्ट पार्ट होता है वो होता है मेमोरी यूनिट। मेमोरी भी दो प्रकार के होता है, पहला होता है प्राइमरी मेमोरी और दूसरा होता है सेकेंडरी मेमोरी। अब प्राइमरी मेमोरी क्या होता है कि जो एवरी टाइम सीपीयू से जुड़ा होता है उसे प्राइमरी मेमोरी कहते हैं। जो आवश्यकता के अनुसार जिसे हम जोड़ते हैं उसे हम सेकेंडरी मेमोरी कहते हैं। तो ये सब जो जितना देख रहे हैं हर एक का अलग-अलग क्लास है, अलग-अलग टॉपिक है। आप मेमोरी के एक क्लास देखेंगे, सीपीयू के एक क्लास देखेंगे, तब जो कंप्यूटर से जो सवाल पूछे जाते हैं चाहे कोई भी एग्जाम हो उससे बनेगा जरूर। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब देखो आउटपुट डिवाइस, अब इसको याद कैसे रखेंगे दोस्तों, एक टेक्निक अपनाना। अलग-अलग तीनों, चाहे वो इनपुट हो, आउटपुट हो और इनपुट आउटपुट दोनों, एक सवाल जरूर पूछा जाता है। अगर रटोगे भूल जाओगे तो मेरा सिंपल कोडिंग सिस्टम है, आउटपुट को याद रखो, इनपुट आउटपुट दोनों को याद रखो। किसको याद रखो, फिर से समझना, आउटपुट को याद रखो और इनपुट आउटपुट दोनों को याद रखो। अब जो शेष बच गया वो सारे इनपुट डिवाइस है। सिंपल, जो शेष बच गया वो सारे इनपुट डिवाइस है। जैसे कि आउटपुट डिवाइस में मॉनिटर होता है, प्रिंटर होता है, स्पीकर होता है, प्लॉटर होता है और प्रोजेक्टर होता है। इसको कोडिंग से कैसे काम करोगे तो दोस्तों स्कूल में एक मॉनिटर होता है, मॉनिटर होता है ना जो सबका काम करता है, मॉनिटर, क्लास का मॉनिटर, वही से हम कोडिंग करेंगे। स्कूल में एक क्लास का मॉनिटर होता है जो सबसे ज्यादा बोलता है, तो बोलने से हो गया स्पीकर। क्लास में एक मॉनिटर होता है जो सबसे ज्यादा बोलता है, सबके लिए प्रिंट करवा के लिए भी लाता है और सबसे फलट भी करता है, तो प्लॉटर हो गया, और सबके लिए प्रोजेक्ट भी बनाता है तो प्रोजेक्टर हो गया। सिंपल कोडिंग से हम लोग याद कर लेंगे, ध्यान रखिएगा। एक मॉनिटर होता है, जो मॉनिटर होता है वो सबके, वो सबसे ज्यादा बोलता है, टीचर का चमचा होता है, सबसे ज़्यादा स्पीक करता है और प्रिंट भी करवाता है, सबसे फ्लट भी करता है और उसके लिए प्रोजेक्टर भी बनाता है। याद हो गया? सिंपल। तो ये आउटपुट डिवाइस याद रखिएगा। इसी तरह दोस्तों इनपुट आउटपुट दोनों है। इसको हम लोग कैसे याद करोगे? मॉडम है, टच स्क्रीन है, हेडसेट है, फैक्स है और टाइपराइटर है। आज के बाद आप जीवन में इनपुट आउटपुट दोनों भूलोगे नहीं। कैसे नहीं भूलोगे? तो ध्यान रखना क्योंकि मॉनिटर, जो मॉनिटर सॉरी जो मॉडम को बना दो मैडम, मैडम को टच करोगे तो हेड फोड़ देगी और टाइप करके जो है फैक्स कर देगी तिहाड़ में जेल में। तो सिंपल कोडिंग करेंगे, मॉडम मतलब मैडम, मैडम को टच करोगे तो हेड फोड़ देगी और टाइप करके फैक्स कर देगी कहाँ? तिहाड़ जेल में। तिहाड़ जेल कहाँ है? दिल्ली में। तो मैडम को टच करोगे तो सर फोड़ देगी और टाइप करके तिहाड़ भेज देगी। सिंपल कोडिंग है, जीवन में नहीं भूलोगे। मैडम को टच करोगे तो सर फोड़ देगी और टाइप करके कहाँ भेज देगी? टाइप मतलब टाइपराइटर करके और फैक्स कर देगी तिहाड़ में। तो इस तरह से हम कंप्यूटर को याद कर सकते हैं, वो भी सिंपल कोडिंग के थ्रू। तो इस तरह से जो है हम लोग संपूर्ण FIRST PAPER को टिप्स पे कर सकते हैं। अगर आपका भी FIRST PAPER में कम स्कोर आता है तो 8 से 10 फ्री क्लास लेकर देखो, एक भी फूटी कौड़ी आपको नहीं देना है, सिर्फ कॉल कर लेना है या मैसेज कर देना है और क्लास से जुड़ जाना है। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।